हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। परमानेंट सरकारी नौकरी की बात करने वाले हैं इस वीडियो में। ग्रुप ए, बी और सी के अंतर्गत अलग-अलग पोस्ट की vacancy है, जिसमें 10th pass student, 12th pass, any graduate, आपने किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन किया है या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो अलग-अलग पोस्ट के लिए जो है अलग-अलग क्वालिफिकेशन मांगी गई है। ठीक है, तो अगर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, आपकी क्वालिफिकेशन रहती है तो बिल्कुल अप्लाई करिएगा, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की vacancy है, परमानेंट नौकरी रहेगी। सैलरी जो है काफी अच्छी रहेगी। ग्रुप ए की बात करें तो 1.5 लाख तक जो है आपकी सैलरी रहने वाली है। तो अंत तक जो है वीडियो के बने रहिएगा। लिंक बिल्कुल आप लोगों को शेयर किया जाता है, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के इच्छुक रहते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे vacancy का नोटिफिकेशन जो है वो कहां से जारी किया गया है, क्योंकि इस वीडियो में हम चार नोटिफिकेशन एक साथ देखने वाले हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, non teaching position group A की vacancy है, जिसमें सबसे हायर क्वालिफिकेशन मांगी गई है। उसके बाद जो है ग्रुप बी की vacancy है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय, university of Allahabad, a central university, यहां से vacancy जारी की गई है। तो non teaching position group B की vacancy है, अलग-अलग पोस्ट है। उसके बाद non teaching position group C की vacancy निकाली गई है। नेक्स्ट जो vacancy है the post of assistant librarian. चारों ही जो है एक ही date में नोटिफिकेशन मेन वेबसाइट पर जारी किए गए हैं। आवेदन बिल्कुल स्टार्ट हो चुके हैं, तो यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं। जो इंपॉर्टेंट चीज होगी वो मैं आप लोगों को बता दूंगी, लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा, जो भी इच्छुक होंगे कैंडिडेट तो सबसे पहले नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ेंगे, उसके बाद ही जो है अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले जो है इन्होंने इंपॉर्टेंट डेट्स दी हैं। 1 मार्च से स्टार्ट हो चुके हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन, last date 1 अप्रैल 2024 रहेगी। यहां पर जो फीस लग रही है अनरिजर्व कैटेगरी ईडब्ल्यूएस ओबीसी की 2000 रुपए, एससी एसटी की 1000 और पीडब्ल्यूडी की कोई भी फीस नहीं है। उसके बाद यहां पर देखें, ये जो असिस्टेंट लाइब्रेरियन की पोस्ट है ग्रुप ए के अंतर्गत आती है, तो सैलरी भी जो है आप सोच सकते हैं काफी अच्छी सैलरी यहां पर रहेगी। इन्होंने लिख दिया है एकेडमिक लेवल 10 के अकॉर्डिंग सैलरी यहां पर रहने वाली है। ठीक है, तो जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं इस पोस्ट के लिए जनरल इंस्ट्रक्शंस पढ़ेंगे, उसके बाद ही जो है अप्लाई करेंगे। ये लिंक है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा, बाकी आप लोग यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद हम देख लेते हैं ग्रुप सी की जो पोस्ट है, जिसमें बहुत सारे जो हैं पोस्ट हैं, लेवल वन, लेवल टू, लेवल फोर के अकॉर्डिंग जो है, लेवल फाइव के अकॉर्डिंग सैलरी है। यहाँ पर मुझे समझ में आया मल्टीटास्किंग स्टाफ की जो vacancy है जो ग्रुप सी के अंतर्गत है, सबसे अधिक जो है इसमें vacancy आई है 141, ठीक है, जिसमें 10th पास कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है लाइब्रेरियन अटेंडेंट की, laboratory attendant, librarian assistant, library assistant, laboratory assistant, junior office assistant, Hindi typist, ये vacancy है जिनकी क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं। बाकी और भी पोस्ट हैं, अगर कोई भी कैंडिडेट देखना चाहे, इनकी क्वालिफिकेशन हम चेक कर लेते हैं। सबसे पहले डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो है 35 साल यहाँ पर उम्र रखी गई है, ग्रेजुएशन के साथ में पीजीडीसीए आपके पास जो है डिप्लोमा हो तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, या फिर computer science, engineering, IT, BBA या बीसीए वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। टाइपिंग स्पीड जो है इंग्लिश में कंप्यूटर पर 40 word per minute, Hindi English software भी जो है कंपलसरी इन्होंने कहा है, जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर देखें फील्ड असिस्टेंट की जो है 18 से 30 वर्ष है उम्र और ड्राइंग एंड सर्वेइंग पर 50% मार्क्स के साथ में किसी भी यूनिवर्सिटी से। हिंदी टाइपिस्ट का देखें 30 वर्ष से अधिक नहीं, 12वीं के साथ में अंग्रेजी टंकण 35 शब्द स्पीड आपकी, हिंदी टंकण प्रति मिनट 30 शब्द की गति से यहाँ पर इन्होंने कहा है। नेक्स्ट जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए ग्रेजुएशन चाहिए 50% मार्क्स के साथ में और टाइपिंग चाहिए इंग्लिश में 30 और हिंदी में 25 word per minute. Laboratory assistant के लिए जो है साइंस में physics, chemistry, zoology, botany, psychology, computer science या कंप्यूटर, इनमें आपका जो है बैचलर डिग्री होना चाहिए और इंग्लिश में आपका कंप्यूटर पर 30 वर्ड पर मिनट जो है टाइपिंग स्पीड मांगी गई है। उसके बाद जो है लाइब्रेरी अटेंडेंट की देख लें 12th मांगा गया है और डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। मल्टीटास्किंग में कोई भी अप्लाई कर दें, या जो है मैट्रिकुलेशन होना चाहिए या फिर इसके समकक्ष जो है आपने आ, कोई क्वालिफिकेशन ली हो, या फिर आईटीआई पास कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, बस इतना ही कहा गया है। और भी हैं पोस्ट ग्रुप सी के अंतर्गत, ठीक है। ग्रुप बी के अंतर्गत देख लेते हैं। बाकी जो है इंपॉर्टेंट date जो है चारों नोटिफिकेशन की समान है और आप लोग जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहेंगे पोस्ट का नाम आप यहाँ देख लें।
क्वालिफिकेशन देख लें और अगर आप अप्लाई करेंगे तो बिल्कुल सही तरीके से पहले पढ़ना है, उसके बाद ही जो अप्लाई करना है ऑनलाइन मोड में अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि फीस भी जो है अधिक है। आप देख सकते हैं कि अनरिजर्व कैटेगरी ईडब्ल्यूएस ओबीसी की जो है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज है या ग्रुप बी के लिए एस सी एस टी के सात सौ हैं और पीडब्ल्यूडी के कोई फीस नहीं है। इसमें जो है मुझे समझ में आया ग्रुप जो बी है उसके अंतर्गत कंप्यूटर ऑपरेटर की जो vacancy है लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग, कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए एज थर्टी फाइव ईयर है। एज रिलैक्सेशन जो है S C S T OBC physical challenge ex serviceman category को यूजीसी या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नॉर्म्स के अकॉर्डिंग दिया जाएगा। क्वालिफिकेशन यहाँ कंपलसरी कहा है, ग्रेजुएशन साइंस के साथ में सर्टिफिकेट कोर्स कंप्यूटर ऑपरेटर का होना चाहिए। B tech BE computer science computer application या IT वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। या फिर बीसीए और दो साल का एक्सपीरियंस, या फिर बीएससी कंप्यूटर साइंस से भी आपने किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट देखें, डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश से पढ़ना, लिखना, बोलना ये बिल्कुल यहाँ पर कंपलसरी है, प्रेफरेंस दी जाएगी ऐसे कैंडिडेट को, ठीक है। उसके बाद और भी जो है पोस्ट जैसे स्पोर्ट्स असिस्टेंट या कोच की 35 ईयर, एमपीए डिग्री अगर आपके पास है, या फिर आपने कहीं पर जो है पार्टिसिपेशन किया है एशियन गेम्स में, वर्ल्ड चैंपियनशिप में, आपके पास जो है सर्टिफिकेट है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम रहेगा ग्रुप बी नॉन एकेडमिक के लिए 100 क्वेश्चन रहेंगे, 200 मार्क्स दो घंटे का, हिंदी इंग्लिश और रीजनिंग पूछी जाएगी और आपके सब्जेक्ट से संबंधित अकाउंट, लाइब्रेरी, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। बाकी जो है पोस्ट अलग-अलग है तो क्वालिफिकेशन और जो एग्जाम रहेगा उसका पैटर्न बिल्कुल अलग-अलग है सभी का, तो आप लोगों को जो है देखना होगा, अच्छे से पढ़ना होगा, फिर अप्लाई करेंगे, क्योंकि चारों नोटिफिकेशन एक ही वीडियो में कवर कर पाना संभव नहीं हो पाया। ग्रुप ए में जो है काफी हायर क्वालिफिकेशन है, फीस भी जो है आप देख सकते हैं, फीस तो 1500 जो है जनरल ओबीसी की है। पोस्ट का नाम आप देख लें, deputy registrar, director, electronic shop engineer, executive engineer, internal audit officer, public relation officer, इसे हम अभी देख लेंगे, scientist B, scientific officer, system analyst, system programmer, उसके बाद सिस्टम मैनेजर। तो यहाँ पर जो है सैलरी बहुत अधिक रहेगी आपकी, जो है एक लाख से अधिक सैलरी जो है यहाँ पर रहेगी। एक बार जो है हम देख लेते हैं क्वालिफिकेशन, अगर आप अप्लाई कर पाए public relation officer and scientist B.
पब्लिक रिलेशन ऑफिसर के लिए 40 साल इन्होंने कहा है, 40 साल से अधिक उम्र नहीं होनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नॉर्म्स के अकॉर्डिंग कैटेगरी वाइज दिया जाएगा। मास्टर डिग्री कहा है 55% के साथ में, या group B in the UGC 7 point scale और डिग्री या डिप्लोमा इन पब्लिक रिलेशन या फिर जर्नलिज्म में, ठीक है, या फिर मास कम्युनिकेशन में, या इसके इक्विवेलेंट अगर कोई क्वालिफिकेशन है। साथ में जो है 5 साल का अनुभव भी जो है यहाँ पर मांगा गया है। साइंटिस्ट बी के लिए कहा है 35 साल उम्र, मास्टर डिग्री इन इंजीनियरिंग। अब कैसे अप्लाई करना है, एडवर्टीजमेंट आपको कहाँ देखने को मिलेगा, तो मेन वेबसाइट पर आएंगे, गूगल पे सर्च करेंगे A double L D U N I V dot A C dot in, तो सबसे ऊपर ही आप लोगों को नजर आ जाएगा advertisement for non teaching position. थोड़ा सा मैं आप लोगों को अच्छे से बता देती हूँ। नीचे जो है आप लोगों को आना है करियर सेक्शन पर, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे, ये आपको करियर सेक्शन नजर आएगा, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप लोगों को सारी चीजें समझ में आ जाएगी। एडवर्टीजमेंट जो है आप देख सकते हैं, assistant librarian, various non teaching position, तो बस इसी को आप क्लिक करेंगे, व्यू डिटेल को। इस तरीके से अप्लाई कैसे करना है ये भी आपको यहीं पर इसी पेज पर दिखेगा। नोटिफिकेशन के लिए अलग-अलग हैं, चारों चारों ही एडवर्टीजमेंट अलग-अलग हैं, तो जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहेंगे तो उसे आप ओपन करेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे। जब आप पढ़ लेंगे तो वापस यहीं पर आना है और उसके बाद जो है अप्लाई करने का ऑप्शन आपको नीचे नजर आएगा, click here to apply for assistant librarian, click here to apply for non teaching, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। तो ये पूरी जानकारी मैंने आप लोगों को दी। अ, काफी अच्छी vacancy है सेंट्रल यूनिवर्सिटी इलाहाबाद, तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई करिएगा, परमानेंट job रहेगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।